राष्ट्रनायकों को मेरा नमस्कार। मैं अखिलेश स्वागत करता हूँ आपके YouTube channel doctor AP education पर। आज हम आपके, आज ग्यारहवें दिन यूँ कहें, हम आपके सिलेबस के एक महत्वपूर्ण टॉपिक बुद्धि के सिद्धांत के या बुद्धि की परिभाषाओं के बारे में चर्चा करेंगे। इस चैप्टर से लगभग चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उन चार से पाँच नंबर्स में प्रश्न या तो आ जाता है परिभाषाओं को लेकर या फिर उसके प्रकारों यानी विश्लेषणात्मक अर्थ को लेकर के आ जाता है, यानी डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में। और तीसरा प्रश्न आता ही आता है उसके सिद्धांतों से संबंधित। तो हम सभी लोग इस पूरे वीडियो सीरीज में इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। फिलहाल एक वीडियो में तो ये सारी चीज़ें अवेलेबल हो पाना थोड़ा कठिन है। मैं अवेलेबल तो आपको करा सकता हूँ, परंतु आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए मैं लगभग सात से आठ वीडियो में ये पूरा चैप्टर आपको कंप्लीट करा दूंगा। कोई बात नहीं है, चलिए पढ़ना प्रारंभ करें। क्या कहता है बुद्धि का सिद्धांत? तो बुद्धि के सिद्धांत को हम यूं सैद्धांतिक अर्थों में कठिन ना बनाएं, सरल शब्दों में यदि हम कह दें तो क्या है, generally intelligence has been represented by thinking, problem solving, reflecting etc. Hindi में समझें, कहता है कि बुद्धि सामान्य अर्थों में तेजी से सीखने, समझने, अच्छा स्मरण तथा तार्किक चिंतन आदि गुणों के लिए किया जाता है। आपने कहा कि एक व्यक्ति है, वो बड़ी अच्छी तरीके से सारे प्रश्नों का जवाब दे देता है, बहुत अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को याद रख पाता है, किसी भी समस्या में वो फंसता है तो बड़ा अच्छा उसका समाधान निकाल लिया जाता है। तो आप सभी कहते हैं या समाज कहता है कि उस व्यक्ति की बुद्धि बड़ी अच्छी है, उसकी बुद्धि बहुत तेज है, उसका दिमाग बहुत तेज है, इसलिए वो ऐसा कर पाता है। यानी हम इन सभी गुणों को क्या नाम दे देते हैं, बुद्धि नाम दे देते हैं। आगे बात करें तो ये तो सामाजिक बातें हो गई, ये एक सामान्य अर्थ हो गया। परंतु मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से यदि हम बात करें तो थोड़ा सा इसका अर्थ ये सिर्फ इतनी ही योग्यता नहीं है, इससे थोड़ा सा आगे भी बढ़कर कुछ बातें हैं जिनके बारे में मनोविज्ञान अपने अध्ययन में खोजता है। तो यदि हम बात करें बुद्धि के तथ्यों को विश्लेषित करने के बारे में, तो इस पर अध्ययन बुद्धि परीक्षणों के साथ होता प्रारंभ होता है। बुद्धि परीक्षणों की शुरुआत बिने साइमन के माध्यम से हुई। बुद्धि परीक्षण प्रारंभ हुए तो व्यक्ति मनोवैज्ञानिकों का ध्यान बुद्धि के तथ्यों की ओर जाना प्रारंभ हुआ, उनके स्वरूप को परिभाषित करने में जाना प्रारंभ हुआ। इस तरीके से विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने विभिन्न परिभाषाएं प्रस्तुत की।
अगर हम बात करें तो बुद्धि पर प्रस्तुत की गई एक औपचारिक परिभाषा अगर आपसे पूछी जाए तो औपचारिक परिभाषा दी बोरिंग महोदय ने। किसने प्रस्तुत की? बोरिंग साहब ने प्रस्तुत की। क्या कहा? कहा कि बुद्धि परीक्षण जो मापता है वही बुद्धि है। मैंने आपको बताया कि ये सारे जो मनोवैज्ञानिकों का इंटरेस्ट गया बुद्धि को परिभाषित और इसके स्वरूप का विश्लेषण करने के लिए, यह सारी चीज़ें गई बुद्धि परीक्षण जब प्रारंभ हुआ उसके बाद से। तो बोरिंग साहब ने एक परिभाषा प्रस्तुत कर दी। क्या प्रस्तुत कर दी? Intelligence is what intelligence test measure. जो भी बुद्धि परीक्षणों से हमें अंक प्राप्त हो रहे हैं उसी के आधार पर हम बुद्धि को परिभाषित कर देते हैं। लेकिन ये परिभाषा बुद्धि के स्वरूप को सही सही परिभाषित करने में सफल नहीं हो पाई। फिर तमाम मनोवैज्ञानिकों ने तमाम तरह की परिभाषाएं प्रस्तुत करना प्रारंभ की। तो विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने जो बुद्धि के स्वरूप को विभिन्न तरीके से परिभाषित करने का प्रयास किया है, तो उन सभी परिभाषाओं को यदि हम कंसोलिडेट करें या हम एक जगह पर इकट्ठा करें और उनका साथ में विश्लेषण करने का प्रयास करें, तो उन सभी परिभाषाओं को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में बांट सकते हैं? उनको हम तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला पार्ट कहता है, पहले लोगों की परिभाषा जो है वह कहती है कि बुद्धि जो है वो वातावरण के साथ समायोजन करने की क्षमता है। किसके साथ? वातावरण के साथ। दूसरी परिभाषा क्या कहती है? दूसरी परिभाषाएं कहती हैं, दूसरे प्रकार के मनोवैज्ञानिकों की परिभाषा कहती है कि ये जो है किसी व्यक्ति के सीखने की क्षमता कितनी अच्छी है वह उसकी बुद्धि है। यानी इनके इन प्रकार के मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाओं में बुद्धि को सीखने की एक बड़ी अच्छी क्षमता के रूप में परिभाषित किया गया। तीसरे प्रकार के मनोवैज्ञानिकों ने तीन भागों में बांटने का प्रयास किया था। पहला प्रयास आपने किया कि वातावरण के साथ समायोजन अच्छा कर लिया जाता था। दूसरा, सीख व्यक्ति में सीखने की क्षमता बड़ी अच्छी है उसको परिभाषित करने के साथ साथ। और तीसरी बात कह रही है कि व्यक्तियों में अमूर्त चिंतन करने की, तीसरे प्रकार के मनोवैज्ञानिकों को कहा कि व्यक्ति की बुद्धि कब तेज होगी, यानी बुद्धि को परिभाषित किया जब व्यक्ति अमूर्त चिंतन करने की योग्यता कर ले जाए। ठीक है, तो इन्होंने कहा कि व्यक्ति में अमूर्त चिंतन की योग्यता के आधार पर व्यक्ति बुद्धि को परिभाषित किया। एक तो वातावरण के साथ कितने अच्छे तरीके से समायोजित हो जा रहा है, इस, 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 इस आधार पर पहले प्रकार के मनोवैज्ञानिकों ने परिभाषित किया। दूसरे प्रकार के मनोवैज्ञानिकों ने परिभाषित किया किस प्रकार से कितनी अच्छी तरीके से बालक सीखता है उस आधार पर। तीसरे प्रकार की परिभाषाएं आधारित थीं व्यक्ति के अमूर्त चिंतन के आधार पर।
अब इन तीनों प्रकार की परिभाषाओं को फटाफट देख लें, क्योंकि परीक्षा में पूछी गई हैं, तो जरा एक बार हम लोग यहाँ पर बात करेंगे तो हो सकता है आपको परीक्षा में वो स्ट्राइक कर जाए। पहली परिभाषा अगर हम देखें तो वो परिभाषा है स्टर्न महोदय की। किसकी महोदय की? स्टर्न महोदय की परिभाषा है। इनकी परिभाषा कहा कि नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता बुद्धि है। यानी पहले पार्ट में इनको रख लें, पहले भाग में रख लें, इनको रख सकते हैं ना, बिल्कुल रख सकते हैं। नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की क्षमता ही बुद्धि है, या नए परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की योग्यता बुद्धि है, ये कहा किसने? स्टर्न महोदय ने कहा। दूसरी परिभाषा प्रस्तुत करें हम तो कहें टर्मन महोदय की। किसकी? टर्मन महोदय की परिभाषा अमूर्त चिंतन करने की योग्यता। किसकी योग्यता? अमूर्त चिंतन करने की योग्यता, यानी इनको हम तीसरे भाग में रख दें। ठीक है, दूसरे तीसरे भाग में अगर आप रखेंगे तो आपको परिभाषाएं भी याद रह पाएंगी। तीसरा बकिंघम साहब ने कहा। बकिंघम साहब ने क्या कहा? बकिंघम ने कहा कि बुद्धि सीखने की योग्यता है, यानी ये दूसरा भाग हो गया। ठीक, टर्म स्टर्न महोदय की परिभाषा कहाँ रखी गई? पहले भाग में रखी गई। टर्मन की परिभाषा तीसरे भाग में रखी गई और बकिंघम की परिभाषा दूसरे भाग में आ जाती है, बुद्धि सीखने की योग्यता है। चौथी प्रकार की परिभाषा की बात करें, वुडवर्थ की बात करें तो वुडवर्थ कहते हैं बुद्धि कार्य करने की एक विधि है। बुद्धि क्या है? कार्य करने की एक विधि है। इसको भी हम दूसरे भाग में रख सकते हैं। फिर इन सभी परिभाषाओं में बुद्धि के किसी किसी एक स्वरूप की व्याख्या की गई है। आधुनिक समय में जब बुद्धि के विभिन्न परिभाषाओं का अध्ययन किया गया तो अंतिम रूप से अगर हम बात करें कॉन्सेप्ट समझने के लिए तो वेस्लर साहब ने सभी बातों को एक जगह निचोड़ करके एक बात कही कही कि बुद्धि एक समुच्चय या सार्वजनिक क्षमता है। बुद्धि एक एक अलग अलग चीज़ नहीं है। किसी व्यक्ति में वातावरण के साथ समायोजन करने की भी योग्यता हो सकती है, एक ही व्यक्ति में सीखने की क्षमता भी हो सकती है, एक ही व्यक्ति में अमूर्त चिंतन करने की योग्यता हो सकती है, यानी तीनों प्रकार की योग्यताएं एक व्यक्ति में हो सकती हैं। अलग अलग तरीके से हम इसको परिभाषित नहीं कर सकते। इस तरीके से इन्होंने कहा कि जो बुद्धि है इसमें ये सभी चीज़ें होती हैं, यानी एक ये समुच्चय है जिसके सहारे व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है, विवेकशील चिंतन करता है तथा वातावरण के साथ प्रभावी ढंग से समायोजन कर पाता है। ये वेस्लर साहब की परिभाषा इन सभी यानी तीनों प्रकारों को अपने में समाहित करते हुए व्यक्त की गई।
अब इन एक एक पक्षों की बात करें और वेस्लर के सभी पक्षों की बात करें तो इन सभी परिभाषाओं को हम इस आधार पर परिभाषित कर सकते हैं या इन तथ्यों को हम इस आधार पर कह सकते हैं कि बुद्धि क्या है। बुद्धि विभिन्न क्षमताओं का क्या है, योग है। ठीक है भाइयों, ये क्या है, बुद्धि विभिन्न क्षमताओं का योग है, क्योंकि पूछा जाता है निम्नलिखित में से बुद्धि की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। ठीक है, तो इस आधार पर इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, कोई भी चीज मैं आपको एक्स्ट्रा नहीं बता रहा। जितना मैंने पहले आपका कंटेंट तैयार करने से पहले आपके प्रश्न पत्रों को देखा है, सिलेबस देखा है, इन दोनों को मैं मिक्स करते हुए आपका चैप्टर, आपका कंटेंट अवेलेबल करा रहा हूं। तो पहला, अगर हम इन सभी परिभाषाओं को ध्यान में रखें तो हम सामान्यतः कह सकते हैं बुद्धि विभिन्न प्रकार, विभिन्न क्षमताओं का क्या है, एक योग है। इसी बुद्धि के सहारे व्यक्ति किसी समस्या का समाधान करता है या समाधान करने के लिए सूझ का सहारा लेता है। तीसरा, बुद्धि के सहारे व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण क्रियाएं कर सकता है और बुद्धि व्यक्ति को वातावरण के साथ प्रभावी ढंग से समायोजन या अनुकूलन करने में क्या करती है, मदद करती है। ठीक है भैया, बुद्धि से व्यक्ति में विवेकशील चिंतन तथा अमूर्त चिंतन करने की, करने में भी मदद मिलती है। ये सभी चीज़ें ऐसे रूप से पूछी गई हैं परीक्षा में आपसे कि निम्नलिखित में से कौन-कौन से बुद्धि के तथ्य को सही-सही परिभाषित करते हैं। तो ये आपके विकल्प में से इन कोई भी पॉइंट्स अगर आपको मिलते हैं या इससे संबंधित कोई पॉइंट्स आपको मिलते हैं तो आप अपने विकल्प का चयन आसानी से कर पाएंगे बिना समय गवाए, बिना कंफ्यूज हुए। चलिए आगे बढ़ें तो बुद्धि के प्रकारों की, अब ये कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आ गया कि ये एक योग्यता नहीं है, विभिन्न योग्यताएं व्यक्ति के बुद्धि में होती हैं और उन सभी का समुच्चय या उन सभी का योग हमारी बुद्धि रिप्रेजेंट करती है। ये मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से हम इसे परिभाषित कर सकते हैं। अब अगर बात करें मनोवैज्ञानिकों के अध्ययन की, अब आगे हम बात करना शुरू कर देंगे सिद्धांतों की, यानी जो लोगों ने इस पर कार्य करना प्रारंभ किया। तो थॉर्नडाइक की बात अगर करें तो थॉर्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं। व्यक्ति के बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं। क्या क्या बताए? पहली बताई सामाजिक बुद्धि। कौन सी बुद्धि? सामाजिक बुद्धि। दूसरे प्रकार की बताई अमूर्त बुद्धि। कौन सी भैया? अमूर्त बुद्धि। तीसरी बताई मूर्त बुद्धि। इन तीनों बुद्धियों का मतलब क्या है? सामान्य आपका जो सामाजिक बुद्धि है उसको कहा गया कि इसके सहारे व्यक्ति अन्य व्यक्तियों को ठीक ढंग से समझता है तथा व्यवहार कुशलता भी दिखाता है। ये जो सामाजिक बुद्धि आप देख रहे हैं, व्यक्ति एक एक व्यक्ति बड़ा अच्छा पढ़ लिख गया, बड़े अच्छे योग्यता धारित कर ले गया, परंतु वह उसका सामाजिक पड़ोसी से उसका व्यवहार नहीं है, वो किसी को भी बहुत अच्छे तरीके से कोऑपरेट करके नहीं, यानी शैक्षिक मूल्य की जब बात आ जाती है, जब आप पढ़ते हैं, ठीक है, तो किसी को सहयोग नहीं करता है, तो कहते हैं क्या है, अगर थॉर्नडाइक की बात करें तो कहेंगे उसमें सामाजिक बुद्धि नहीं है। तो सामाजिक बुद्धि क्या है? इसके सहारे व्यक्ति अन्य व्यक्तियों को ठीक ढंग से समझ सकता है और व्यवहार कुशलता भी दिखाता है। ऐसे व्यक्तियों का जिनमें सामाजिक बुद्धि ज़्यादा होती है, उनके सामाजिक संबंध लोगों से अच्छे होते हैं और समाज में काफ़ी प्रतिष्ठा भी प्राप्त करते हैं। चलिए भैया आगे बढ़ें, दूसरे की बात करें। कहा गया क्या, दूसरी हमारी है अमूर्त बुद्धि। अमूर्त बुद्धि का मतलब क्या है कि अमूर्त विषयों के बारे में चिंतन करने की क्षमता, यानी जो चीज़ें हमारे सामने उपस्थित नहीं हैं उनके बारे में यदि हम चिंतन करना या सोच विचार कर ले जाएं तो वो हमारे अमूर्त चिंतन की या अमूर्त बुद्धि कहलाती है। और सामने वस्तु हो और सामने वस्तु को देख करके हम उसको अच्छी अच्छी तरीके से उसको परिभाषित कर पाएँ, उसके बारे में बता पाएँ, वह उसकी मूर्त बुद्धि या व्यवहारिक बुद्धि भी कहलाती है। यह ऐसी मानसिक क्षमता है जिसके सहारे व्यक्ति मूर्त या ठोस वस्तुओं के महत्व को समझता है, उनके बारे में सोचता है, अपनी इच्छा और आवश्यकता अनुसार उसमें परिवर्तन लाकर उसे उपयोगी भी बनाने का प्रयास करता है। इसे व्यवहारिक बुद्धि भी कहा गया है। तो अपने पूरे चैप्टर में आज के कंटेंट में हम लोगों ने बुद्धि के अर्थ को समझा, परिभाषाएं देखी और इसके कंटेंट के बारे में बात कर ली और तीन प्रकार बता दिए। आगे हम आपको बुद्धि के सिद्धांतों के बारे में बताएंगे। तब तक के लिए हम मिलते हैं अगले वीडियो चैप्टर में।